हेलो फ्रेंड्स, अगर आप परेशान हैं कि आपका बिजनेस नहीं बढ़ रहा और आपको गूगल के पेज पर रैंकिंग नहीं मिल रही या आप ऑनलाइन विजिबल नहीं हो, तो समझ लीजिए आप अपने बिजनेस का सही से एसईओ नहीं कर रहे। अब एसईओ होता क्या है, देखिए, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। अपने बिजनेस को इस तरीके से वेल ऑप्टिमाइज करो कि गूगल के पेज पर रैंक करे और आपकी ऑनलाइन बिजनेस और ब्रांडिंग हो। अब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि आपका एसईओ। अब एसईओ होता क्या है? SEO search engine optimisation. जितने भी सर्च इंजन है, चाहे आप गूगल हो गया, फेसबुक हो गया, these are called search engine. ये जहां हम जाके कुछ सर्च करते हैं। यूट्यूब क्या है? वीडियो सर्च इंजन है। अब ये सारे सर्च इंजन अपने एल्गोरिथम पे काम करते हैं, ठीक है ना। और आपको अपना कंटेंट, अपना प्रोडक्ट इस हिसाब से डिजाइन करना है कि वो उस सर्च इंजन के स्पेसिफिक हो गई, ध्यान रखना, वो उस सर्च इंजन के स्पेसिफिक हो, उसके साथ खास हिसाब से कीवर्ड डालें। पर ध्यान देने की बात है, नीड क्यों है आजकल? देखिए, आज का बिजनेस का टाइम है, हर बंदा चाहता है कि गूगल के फर्स्ट पेज पे, सेकंड पेज पे रैंक करे, या अगर कोई उस, कोई उसका नाम डाले, उसका नाम बिल्कुल विजिबल हो। ऑनलाइन ब्रांडिंग के लिए, ऑनलाइन रेपुटेशन के लिए, आपने अपने बिजनेस को रैंक करने के लिए, पार्टिकुलर प्रोडक्ट, प्रोडक्ट में आप रैंक करें, उसके लिए एसईओ का इस्तेमाल होता है। एसईओ मीन्स आप उस कीवर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं, उन टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं जो सर्च इंजन में आप ऑप्टिमाइज होके आगे आ सके। देखिए, समझिएगा बात, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, जितने भी ये सर्च इंजन है ये एक खास एल्गोरिथम में काम करते हैं, इसको कहते हैं एसईओ, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। अब ये एसईओ होता है, ये करता है गूगल, पर आपको ये सर्च इंजन जितने तरीके से वेल ऑप्टिमाइज होते हैं, इनमें आपको अंदाजा लगाना पड़ता है किस तरीके से मैं कौन से कीवर्ड को डालूं ताकि मेरी रैंकिंग आपको। पर गूगल को भी पता है कि लोग कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं, तो गूगल ने इंपॉर्टेंस का, गूगल ने क्या किया और चीजें टाइट कर दी, उन्होंने एआई लगा दी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब वो देखते हैं कि यूजर पार्टिकुलर वेबसाइट पे, पार्टिकुलर पेज पे कितनी देर तक रह रहा है। तो अब यूजर आपका कंटेंट पहले आ गया, now is content is your king, SEO is the secondary. तो ध्यान रखना, जब भी आप काम करें तो बहुत इंपॉर्टेंस दें कि आपका कंटेंट बहुत अच्छा हो, चाहे गूगल पे हो, चाहे फेसबुक पे हो, चाहे याहू, किसी पे भी हो, क्योंकि your content is your king. SEO उसके बाद में आता है। Audience retention is the new SEO. आप ध्यान रखना, ऑडियंस रिटेंशन, अगर आपने अपनी वेबसाइट पे ऑडियंस को रिटेन कर लिया तो समझ जाइए एसईओ आपका बहुत हो गया। मैंने एक वीडियो बनाया था बहुत पहले जिसमें मैंने कोई कीवर्ड, कोई मेटा टैग नहीं डाला था, 44,000 पे व्यूज आए थे बिना किसी टैग्स के। आप देखिए, बिना किसी टैग्स के अंदाजा लग गया कि yes, content is the king. तो कंटेंट किंग होता है, उसके बैक में आपका एसईओ आता है। अब ध्यान रखना, चाहे गूगल हो चाहे फेसबुक हो, इनका हर एक का अलग अलग एल्गोरिथम होता है, अलग अलग तरीके से काम करते हैं। जो, जो टेक्निक्स आपको गूगल में काम कर सकती है, हो सकता है वो याहू में काम ना करे, क्योंकि हर एक सर्च इंजन अलग तरीके से डिजाइंड है। फेसबुक का सर्च इंजन अलग तरीके से डिजाइंड है, तो आपको हर सर्च इंजन के हिसाब से काम करना होगा। और ध्यान रखना, अगर आप गूगल पे देखते हो, पहले तीन चार आप तो देखते हो ऑप्शन, वो these are the ads.
वो एड्स होते हैं। तो एड्स के माध्यम से कैसे अपने चैनल को प्रमोट करना है, बिना एड्स से कैसे प्रमोट करना है, और मैं आपको वो विधि बताऊँगा, वो टेक्निक्स बताऊँगा जिनमें बिना पैसे खर्च किए आप अपनी ब्रांडिंग को इंप्रूव कर सकते हो। ये कोई सेशन जो है वो एसईओ का एडवांस सेशन नहीं है, एसईओ तो तीन महीने की क्लास होती है बाकायदा, पर ये एक लेमन के लिए सेशन है। कोई व्यक्ति जिसको एसईओ का स नहीं पता, डिजिटल मार्केटिंग का डी नहीं पता, वो अपने बिजनेस को कैसे रैंक कर सकता है, लोकली कैसे रैंक कर सकता है। अगर उसको कोई नाम डाले उसका नाम विजिबल हो जाए, उसकी कंपनी का प्रोफाइल दिखे आराम से, और वेल तरीके से हर एक प्लेटफॉर्म पे, चाहे वो लिंक्डइन हो, चाहे ट्विटर हो, चाहे यूट्यूब पे, सब पे वो दिखे आराम से। अगर इतना ही उसने स्टार्टिंग में कर लिया ना, तो समझिए एसईओ का पहला कदम हो गया। तो अगर आप सीखना चाहते हैं कि एसईओ कैसे करते हैं, इसमें क्या कीवर्ड्स को इस्तेमाल करते हैं, किस तरीके से रैंकिंग करने हैं, कौन से इथिकल तरीके, इथिकल क्योंकि एसईओ भी कई प्रकार का होता है। एक होता है ब्लैक हैट एसईओ, एक होता है ग्रे हैट एसईओ, एक होता है व्हाइट हैट एसईओ। क्योंकि एसईओ में अगर आप ब्लैक हैट एसईओ करोगे तो गूगल आपकी वेबसाइट को ब्लैकलिस्ट करेगा, तो गूगल के सर्च में दिखाएगी भी नहीं देगी। अक्सर कई बार लोग जाते हैं एसईओ स्पेशलिस्ट के पास, ओके साहब हमारी वेबसाइट को रैंक कर दो आप बहुत जल्दी, रैंक कर देते हैं वो जल्दी, पर वो ध्यान नहीं देते कि जितने भी सर्च इंजन है इनके पास सर्च होते हैं, इन्हें क्रॉलर्स भी कहते हैं, एक एक वर्ड को आपको पढ़ते हैं, ठीक है। अगर आपने हद से ज़्यादा कीवर्ड को इस्तेमाल किया और हद से ज्यादा आपने अनएथिकल तरीके अपनाए तो क्या होगा, गूगल आपकी वेबसाइट को डाउन कर देगा या ब्लैकलिस्ट कर देगा, वो सर्च रिजल्ट में कम दिखाई देगी। क्योंकि एसईओ का सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होता है, आपकी ब्रांड अवेयरनेस को बढ़ाना, अपनी आपको ऑनलाइन रेपुटेशन आपकी बढ़ाना, आपको आरओआई बिल्डिंग करना, आपकी सेल्स को बढ़ाना और आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक बिल्डअप करना। एडवांटेज तो है, पर डिसएडवांटेज क्या है जब आप गलत तरीके से करो। इसलिए कभी भी ब्लैक हैट एसईओ नहीं करवाना। कोई व्यक्ति आपसे कहे कि मैं इतने टाइम में इतने सब्सक्राइबर बढ़ा दूँगा, please do not do it. Organically करें। जब ऑर्गेनिकली करोगे तो आपको टाइम लगेगा, बट उसमें आपको गूगल की हेल्प मिलेगी। ध्यान रखना, कोई भी चीज ऑर्गेनिक तरीके से करोगे तो बेहतर तरीके से आप कर पाओगे। इसलिए ब्लैक हैट एसईओ का इस्तेमाल नहीं करना। मैं डिटेल बताऊँगा सेशन में ब्लैक हैट एसईओ क्या होता है, व्हाइट हैट एसईओ क्या होता है और ग्रे हैट एसईओ क्या होता है। तीन तरीके के एसईओ होते हैं। अक्सर डिजिटल मार्केट क्या करते हैं, ब्लैक हैट एसईओ का इस्तेमाल करते हैं। आपको तो वाह मजा आ गया, तीन महीने में रैंक इतने आगे ऊपर, पर तीन महीने बाद गूगल को पता लग जाता है आपने वो तरीकों का इस्तेमाल किया है जो उसके हिसाब से फिट नहीं है, फिर आपकी वेबसाइट को डिग्रेड कर देता है। इसलिए दोस्तों इस सेशन में आएगी, ये सेशन एडवांस नहीं है, ये सेशन उन लोगों के लिए जिनको डिजिटल मार्केटिंग का डी नहीं पता। उनको मैं सिखाऊँगा किस तरीके से आपको अपने वेबसाइट को वेल ऑप्टिमाइज करना है, किस तरीके से आपको रैंकिंग आपको बढ़ानी है, किस तरीके से आप जी पेज को मैनेज करें, आपको लोकल लिस्टिंग में आप ऊपर आए, किस तरीके से आपकी इमेज रैंक करें। आप अगर आप इतना चीजें आप कर पाए, यकीन नहीं करोगे आपका बिजनेस बढ़ने लगेगा। इस चार घंटे का सेशन कॉस्ट केवल एक सौ एक रुपए, बस केवल एक सौ एक रुपए, और वो भी hundred percent refundable up to one class. एक क्लास अटेंड किए, पसंद आए आपके हंड्रेड परसेंट पैसे वापस कर दूँगा, मैं कुछ नहीं पूछूँगा आपसे। बट ये सेशन आपकी लाइफ में एक नया एक व्यू पॉइंट लाएगा कि यस, कि सर्च इंजन में भी रैंक करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये गूगल के फ़र्स्ट या सेकंड पेज के बाद थर्ड पेज कोई जाता नहीं। आप कोई कभी कभी गया है कोई? ध्यान रखना, जो दिखता है वो बिकता है और जो जितना ज़्यादा दिखता है वो उतना ज़्यादा बिकता है। तो इस सेशन में आइए, आपका स्वागत है और सेशन में डिटेल बताऊँगा मैं आपको कि इसमें में क्या करना है, क्या नहीं करना है, वेबसाइट को ऑप्टिमाइज कैसे करें, किस तरीके से वेबसाइट्स को आप लें, कैसे जीएम पेज को मैनेज करें, किन तरीकों से आप बिल्कुल इथिकल वे में बढ़ सके। इसमें कोई भी ऐसा तरीका नहीं बताऊँगा जिसमें आपको पैसे खर्च करने पड़े। बिना लक्ष्मी खर्च किए कैसे आप एसईओ करें ताकि आप रिज़ल्ट में ऊपर आ पाए। पर ध्यान रखना, इसमें एक से दो महीने का समय लगेगा, तुरंत नहीं होगा। जो चीज तुरंत होती है गूगल में वो गूगल को पसंद नहीं है। या तो आपको पैसे खर्च करने पड़े, तो बिना पैसे खर्च किए बिल्कुल इथिकल तरीके से, बिल्कुल लेमैन कोई व्यक्ति जिसको डिजिटल मार्केटिंग कोई जानकारी नहीं है, किस तरीके से करे। अगर इस सेशन में आपको आना है तो आपका स्वागत है। आज इसको क्लास हम स्टार्ट करें और आप आइए और देखिएगा कि एसईओ आपके बिज़नेस में चार चाँद लगा सकता है।